Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. तो आप सभी की बहुत कमेंट आ रही थी कि मैम Humanities का जो syllabus है वो लेकर आओ, ब्लूप्रिंट लेकर आओ, लेकिन अभी तक Humanities का कोई भी ऑफिशियल syllabus जो है वो तो आया नहीं है 2024 से 25 के लिए। तो हम 2023 से 24 वाले सेशन का ही देखेंगे class 9th का, और जिससे हम अंदाज़ा लगा लेंगे कि क्या-क्या आ सकता है, ठीक है। और जितना आपको 2023 से 24 के में बताया है, मोस्टली वे चीज़ें तो आपकी आने ही वाली हैं इस साल भी। अगर थोड़ा बहुत चेंज होता है तो वो तो तभी पता चलेगा जब SOSE अपने syllabus को रिलीज़ करेगा। तो ये class 9th के लिए है, और आप सभी को पता ना हो तो मैं बता दूं कि पिछले साल Humanities में भी दो राउंड हुए थे, ठीक है। और दो राउंड कौन-कौन से थे? पहला राउंड आपका था रिटन टेस्ट, मीन्स आपका जो एंट्रेंस एग्जाम था M.C.Q का, जिसके लिए अभी आप प्रिपेयर कर रहे हैं, जिसकी वेटेज थी 70%। एंड सेकंड जो आपका राउंड था वो था ग्रुप डिस्कशन, जिसकी वेटेज थी 30%। अब यहाँ पे जानने वाली बात एक ये है कि जो बच्चा अपने फर्स्ट राउंड को क्रैक करता है वही बच्चा सेकंड राउंड के लिए जो है जाएगा, यानी कि वही बच्चा सेकंड राउंड दे सकता है, पहले उसको फर्स्ट राउंड क्लियर करना पड़ेगा। अच्छा, अब हम बात करते हैं अपने फर्स्ट राउंड के बारे में। तो फर्स्ट राउंड में आपको ड्यूरेशन कितना मिलेगा? आपको 3 घंटे मिलेंगे अपना एग्ज़ाम देने के लिए। और ये जो ब्लूप्रिंट है आज मैं आप सभी को बता रही हूँ, और ये जो ब्लूप्रिंट है ना, ये ग्रेड 8 लेवल का ही होगा, यानी कि आपके जितने भी जो क्वेश्चंस आएंगे या जो भी आपके टॉपिक हैं, ये सब के सब आपके 8th class तक के लेवल के ही रहने वाले हैं। तो ये ना समझें कि हमारा तो बहुत हाई फाई आएगा, नहीं, ठीक है। तो आपके सबसे पहले बता देती हूँ कि मैं आपके टोटल जो है 4 सेक्शंस आने वाले हैं एग्जाम में। और जो सेक्शन ए है वो reading comprehension and language ability का होगा, जिसमें कि आपको जो है, अ, कोई भी एक, अ, कॉम्प्रीहेंशन दे दिया जाएगा और उससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस जो है पूछे जाएंगे, ठीक है। और आपसे कुछ बेसिक ग्रामर के लिए पूछा जा सकता है, जिसके पंचुएशन, स्पेलिंग एरर्स वगैरह होते हैं, इस तरीके से। अच्छा, तो ये आपका कितना रहने वाला है, इसमें आपके टोटल 15 क्वेश्चंस आएंगे एंड ये आपको 15 मार्क्स ही देकर जाएंगे और ये M.C.Q है। नेक्स्ट जो आपका सेक्शन है वो है सेक्शन बी, और जो कि है आपका लॉजिकल रीजनिंग। लॉजिकल रीजनिंग या फिर मैं इसको बोले तो मेंटल एबिलिटी बोल सकते हैं, ठीक है। इसमें आपकी जो लॉजिकल रीजनिंग है वो वर्बल, नॉन वर्बल दोनों तरीके की आएगी, ठीक है। तो आपको वो चीज़ें आ, आनी होनी चाहिए, मतलब कि आपको इमेजेस वाले क्वेश्चंस भी आने चाहिए, आपको जो है, अ, जो क्वेश्चंस जैसे कि मिसिंग नंबर होते हैं, अल्फ़ाबेट सीरीज़ होती है, ठीक है, काउंटिंग फिगर होती है, ये सब आपको आना चाहिए Humanities के लिए। इसके आपके 15 क्वेश्चंस आएंगे, मार्क्स अगेन आपको 15 मिलने वाले हैं, M.C.Q ही रहने वाला है पैटर्न। और मैं आपको बता दूं कि आप सभी के मन में क्वेश्चन हो रहा होगा कि मैम रीजनिंग तो हमारे लिए बहुत न्यू है, हम कहाँ से करेंगे, रीजनिंग का तो हमें आर भी नहीं आता है क्योंकि आज तक हमने रीजनिंग की ही नहीं है, है ना। और आपके लिए बहुत नई भी है, कैसे करेंगे, कैसे प्रैक्टिस करना है, कैसे हम मतलब इसको कवर कैसे करें। तो मैं आपको बता देती हूँ कि हम जो है yoneek classes पर भी बहुत सारी रीजनिंग की वीडियोस डालते हैं। साथ ही अगर जो बच्चा हमारी पेड क्लासेस ज्वाइन करता है उसको तो रीजनिंग की भाई बहुत सारी वीडियोस मिलेगी और बहुत मटेरियल मिलने वाला है। तो अगर कोई बच्चा पेड क्लासेस ज्वाइन करना चाहता है तो वो yoneek classes जो आपका इंस्टाग्राम है उस पर मुझे डीएम करके बता सकता है। और आपको पता होगा कि प्राइस जो है दिसंबर के लिए सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है और आपका जो जनवरी में अगर कोई बच्चा ज्वाइन करता है तो उसका एट हंड्रेड रुपीज़ ही उसको देना पड़ेगा, ठीक है। इसमें आपको नोट्स मिल जाएंगे, आपको M C Qs test मिल जाएंगे, M C Qs की प्रैक्टिस कराई जाएगी और आपको डोमेन जो है कोई आप तीन डोमेन, किसी तीन डोमेन की पढ़ाई आप कर सकते हो ओनली और ओनली सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में। तो अभी देरी किस बात की है, अभी से ज्वाइन करो, क्योंकि आपको बहुत सारी प्रीवियस क्लासेस जो हैं अभी आपको वो भी देखनी पड़ेंगी। तो आपको मेरे ख्याल से पता चल गया होगा कि आपको इस कोर्स में अपनी प्रीवियस क्लासेस यानी कि जितनी भी अभी तक क्लासेस हो चुकी हैं, अराउंड वन मंथ हो गया है पेड क्लासेस को चलते हुए, तो बहुत सारी क्लासेस हो चुकी हैं, वो सब आपको मिल जाएंगी, टेस्ट आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो देरी किस बात की है, अभी इसे जल्दी से ज्वाइन कर लो। और जिसको ज्वाइन करना है वो मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकता है, मैं उसको एक क्यूआर कोड सेंड करूँगी और वो उसे स्कैन करके पेमेंट करके जो है स्क्रीनशॉट सेंड करेगा और फिर हमें पता चल जाएगा कि आपने पेमेंट कर दी है, ठीक है। तो अब यहाँ पे रीजनिंग जो है इसमें मैंने बता दिया आपको कि वर्बल नॉन वर्बल दोनों टाइप्स का आएगा, ठीक। और 15 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे आपके और 15 ही क्वेश्चन आने वाले हैं। नेक्स्ट जो आपका सेक्शन है section C, data interpretation. Okay, data interpretation क्या होता है, इसके क्वेश्चंस कैसे करने होते हैं, क्योंकि ये भी नया ही है तो ये भी मैं आपको जो है अपनी पेड क्लासेस में कराने वाली हूँ। तो आप सभी जो हैं जल्दी से पेड क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है। और इसके क्वेश्चंस जो हैं आपके टोटल 15 आएंगे और ये आपको मार्क्स भी जो है 15 देकर जाएगा। और हाँ, आप सभी को डाटा इंटरप्रिटेशन जो है बहुत बच्चों का आता भी नहीं है और न्यू भी होता है, तो उसकी भी बड़ी टेंशन रहती है, तो उसकी टेंशन अब छोड़ दो क्योंकि हम पेड क्लासेस में उसे कराने वाले हैं। और अब बात करते हैं डोमेन नॉलेज क्वेश्चंस की। डोमेन यानी कि आपका ह्यूमैनिटीज़ है, ह्यूमैनिटीज़ मीन्स आपकी बहुत सारी एसएसटी आने वाली है जो कि आपकी पंद्रह क्वेश्चन आएंगे और पंद्रह ही नंबर देकर जाएगी। अच्छा, अब मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि जो बच्चा class 9th के लिए ह्यूमैनिटीज़ जो है उसके लिए पेड क्लासेस को ज्वाइन करता है तो उसे class 9th का पी वाई क्यू भी मिलेगा, उसे class 9th का sose का पी वाई क्यू भी मिलेगा पिछले साल का, यानी कि 2023 से 24 के सेशन का। तो देरी किस बात की है, पी वाई क्यू से हमें बहुत कुछ जो है हेल्प मिलती है कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, क्या क्या रहता है, एटलीस्ट हमें एक आइडिया लग जाता है। और आप सभी को पता होगा कि sose का पी वाई क्यू जो है अभी तक किसी को नहीं मिला है, ठीक है, लेकिन मेरे पास उसका पी वाई क्यू है पिछले साल का। तो अगर आप सभी उसे लेना चाहते हैं तो भी आप हमारी पेड क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं।
अच्छा, बात करते हैं डोमेन नॉलेज में आपके कितने टॉपिक्स हैं। तो ये देखो, ये कुछ टॉपिक्स आपको दिए हुए हैं। सबसे पहले इन्वायरमेंटल मूवमेंट्स इन इंडिया, तो ये वाला टॉपिक जो है ये भी हमने कराना है पेड क्लासेस में। नेक्स्ट आपका है national independence movement in India, जितने भी आपके नेशनल मूवमेंट्स हुए थे ना इंडिया में वो सब है। फिर आपका इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि जो आपका भारतीय संविधान है वो कैसा है, ठीक है। कॉलोनिज्म जो है वो भी कराएंगे, और फिर आपका है different types of industry and agriculture. तो ये सब आपको जो है मिल जाएगा आपकी पेड क्लासेस में Humanities के लिए। और अब आपको यहाँ से पता चल गया होगा कि syllabus क्या है। अच्छा, तो इन्होंने बताया कि टोटल क्वेश्चंस आपके 60 आएंगे और मार्क्स भी आपको 60 ही मिलने वाले हैं। अब इन्होंने यहाँ पे साफ लिखा है कि applicants who clear round 1 will be invited to appear for round 2, यानी कि जो बच्चा राउंड 1 को क्लियर करेगा वही इन्वाइट किया जाएगा राउंड 2 के लिए। अगर कोई बच्चा जो है राउंड 1 को जो क्या कर सकता है, क्लियर नहीं कर पाता है, तो वो राउंड 2 के लिए एलिजिबल नहीं होगा। अब बात करते हैं सेकेंड राउंड के लिए। तो सेकेंड राउंड आपका ग्रुप डिस्कशन होगा, जिसमें कि आपसे 15 से 20 मिनट का एक ग्रुप डिस्कशन जो है रहने वाला है, जिसमें कि 8 स्टूडेंट्स रहने वाले डिस्कशन के टाइम पे, ठीक है। और यहाँ पे आपको बहुत कुछ जो है वो बताया है। तो ग्रुप डिस्कशन को अभी थोड़ा सा साइड रखो, क्योंकि अभी हमारा मेन फोकस रहना चाहिए राउंड 1 पर। राउंड 1 जो है वो डिफ़िकल्ट भी है, अगर वो क्लियर नहीं हुआ तो राउंड 2 को तो भूल ही जाओ, इसीलिए पहले राउंड 1 की प्रिपरेशन करनी है। तो मेरे ख्याल से आपका syllabus हुआ होगा क्लियर अभी, और मिलते हैं अब एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अगर कोई बच्चा पेड क्लासेस ज्वाइन करना चाहता है तो वो मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करे, ठीक है। और आप सभी इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर सकते हो। साथ ही अगर कोई नया बच्चा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है, साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर सकता है, जिससे कि न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आती रहेगी। साथ ही आप हमारी इंस्टाग्राम की आईडी को फॉलो कर सकते हो, yoneek classes के नाम से है। और हमारा Telegram group जो है उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, उसे भी आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि आपको, अ, जितने भी, अ, नोटिफिकेशंस होती हैं वीडियोस की और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें न्यूज़ होती हैं वो सब मैं आपको वहाँ पे दे देती हूँ। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए एक छोटी सी कमेंट करके मुझे बताना कि वीडियो कैसी लगी। Thank you so much for watching this video, stay tuned.